हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज हम जो है आपके पुराने फ़ोन को फास्ट करने वाले हैं। अगर आपके पास पुराना डिवाइस है, मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप J7 next को फास्ट कीजिए, J7 prime को फास्ट कीजिए, और जितने भी पुराने डिवाइस हैं और जो नए डिवाइस भी हैं वो भी लैग करते हैं, मतलब कि हैंग मारते हैं, बहुत ही स्लो चढ़ते हैं। तो आज का वीडियो आपने पूरा यहाँ पे ध्यान से देखना है। आज का वीडियो मैं पूरा आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि आप अपने ओल्ड और न्यू डिवाइस को Super fast कैसे करेंगे। ये बहुत ही कमाल की बात है और ये ट्रिक अपनाने के बाद आप खुद बोलेंगे कि भाई ये चीज़ आपने पहले क्यों नहीं बताई, ठीक है। तो जैसे कि आप नया डिवाइस खरीदते हैं, सात आठ महीने बाद जो वो एकदम से स्लो होना स्टार्ट हो जाता है। ये आप खुद जो है देखते हैं, मैं भी ये चीज़ देख चुका हूँ। जैसे कि मैंने डिवाइस ख़रीदा, सात आठ महीने मैंने यूज़ किया, उसके बाद जो है एकदम से स्लो पड़ गया, लैग कर रहा है, अटक रहा है, मतलब कि जब लॉक लगाते हैं तो अनलॉक नहीं हो रहा है, बार बार आप फिंगरप्रिंट लगा रहे हैं या फिर बार बार उसे पैटर्न या पिन कोड डाल रहे हैं, ठीक है। लेकिन वो आपका फ़ोन अजीबोगरीब हो चुका है, वो आपको पता है, ठीक है। आप कोई एप्लीकेशन खोल रहे हैं वो एकदम से क्रैश हो जा रही है, ठीक है। गैलरी में क्लिक, तीन बार क्लिक कर रहे हैं तो चौथी बार आपकी गैलरी यहाँ पे ओपन हो रही है। व्हाट्सएप का मैसेज नहीं ओपन हो रहा है, व्हाट्सएप बहुत ही लेट ओपन हो रहा है, व्हाट्सएप ओपन करते टाइम आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, मतलब कि ऑल ओवर आपका डिवाइस बिल्कुल ही मतलब कि लैग हीट भी मारा साथ में, मतलब गड़बड़ा गया सिस्टम उसका, ठीक है। तो आज हम जो है उसी बारे में यहाँ पे बात करेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech channel. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहली ट्रिक कौन सी है? फॉर एग्जांपल आप अपने डिवाइस पे कितनी एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, सच बताना। दिन में अगर आप 10 एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, महीने में आप 12 एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, लेकिन आपके डिवाइस में कुछ ऐसी एप्लीकेशन है जो आप साल में एक एक आध बार जो यूज़ करते हैं। कई बार तो कुछ एप्लीकेशन ऐसी रहती है आपके डिवाइस में वो आप यूज़ ही नहीं करते हैं भाई साहब, वो आपके डिवाइस में पड़ी हैं लेकिन आप उसका यूज़ ही नहीं करते हैं, फिर भी वो आपके डिवाइस में पड़ी हो, ठीक है। कुल मिला के आपने उसको डिलीट कर देना है जो एप्लीकेशन आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं। फॉर एग्जांपल ये आ गया हमारा सैमसंग ग्लोबल गोल्स। क्या है ये भाई साहब? इसके ये फीचर है बट मैं इसका यूज़ नहीं करता हूँ। चलो भाई इसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, मुझे नहीं चाहिए चीज़, ठीक है, हो गया। उसके बाद जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको और भी एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाता हूँ। अगर आप फ़ोन पे सैमसंग पे यूज़ नहीं करते हैं तो इसको भी, ये मैं सच बताऊँ मैं भी इसका यूज़ नहीं करता हूँ। जब यूज़ करना होगा तो इसे दोबारा से इंस्टॉल कर लेंगे, लेकिन मैं सैमसंग पे का यूज़ नहीं करता हूँ। अगर आप चाहते हैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊँ वो बना दूंगा, अलग चीज़ है, लेकिन आप इस चीज़ का यूज़ नहीं करते हैं भाई साहब। फिर उसके बाद हम सैमसंग वाले ऑप्शन यहाँ पे जाएंगे तो आपने कुल मिला के यहाँ पे एप्लीकेशन फाइंड आउट करनी है यहाँ पे जो आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं। जैसे कि ए आर जोन नहीं करते हैं यूज़, मुझे पता है, लेकिन यहाँ से इसका ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। ये सैमसंग की सिस्टम की एप्लीकेशन है, ये डिलीट नहीं होगी, ठीक है। स्मार्ट थिंग, चलिए स्मार्ट थिंग पे चलते हैं। तो स्मार्ट थिंग कौन कौन यूज़ करता है? बहुत ही मतलब कि आपके डिवाइस में है लेकिन आप यूज़ नहीं करते, चलो इसको अनइंस्टॉल कर देते हैं। जब ज़रूरत होगी तब हम इसे इंस्टॉल कर लेंगे, डोंट वरी, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के आपने वो एप्लीकेशन यहाँ से डिलीट कर देनी है जो आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं। बाकी जो एप्लीकेशन आपके डिवाइस में अननेसेसरी पड़ी हैं उनको भी डिलीट कर दीजिए, जैसे कि गेम बूस्टर, मैं इसको डिलीट नहीं करूँगी मेरा गेम इससे मैं जैसे कि मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया, ठीक है, काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। और भी यहाँ पे बहुत सारी एप्लीकेशन रहेंगी जो आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं, उनको आपने यहाँ से डिलीट कर देना। ये है हमारा पहला स्टेप। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो आपके डिवाइस में जो है आपकी रैम जो है वो आपका बहुत बड़ा हिस्सा है आपके डिवाइस का, आपके डिवाइस को फास्ट करने का भी और स्लो करने का भी, जैसे कि आपको पता है, ठीक है। और ये रैम आपकी कब फुल हो जाती है, जब आपकी जो आपका इंटरनल मेमोरी है ना वो एकदम से फुल हो जाए बेमतलब की, और उसके बाद जो आपकी धीरे धीरे रैम भी फुल होना स्टार्ट हो जाती है। तो क्या होता है कि आपने जैसे व्हाट्सएप में आपके ग्रुप मैसेज आते हैं, कोई वीडियोस आती हैं फालतू में, उन सभी को डिलीट कर दीजिएगा जो आप यूज़ नहीं करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ये वीडियो यूज़ नहीं करता हूँ तो इसको यहाँ से मैं डिलीट कर दूंगा, ठीक है। चलो भाई हो जा डिलीट जितनी ये, क्योंकि आपके फ़ोन में ज़बरदस्ती ये वीडियोस आए आ जाती हैं और आपको ग्रुप्स में वीडियोस आती हैं, आपके फ्रेंड आपको वीडियोस भेजते हैं, लेकिन आपको याद नहीं रहता है। वो करते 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 चार पाँच महीने बाद आपके डिवाइस से कम से कम चार पाँच सौ वीडियोस ऐसी ऐड हो जाती है आपकी इंटरनल मेमोरी में, जिससे जो है आपका डिवाइस स्लो होना स्टार्ट हो जाता है और आप बिल्कुल ही परेशान हो जाते हैं कि भाई हो क्या रहा है। एक्चुअली में आपने व्हाट्सएप की सभी वीडियोज़ और फ़ोटोज़ डिलीट कर देनी है जो अननेसेसरी हैं, जो अनयूज यूज़फुल है, ठीक है, उनको आपने सिंपली डिलीट कर देना है कहीं से भी जाके, ठीक, कहीं से भी ढूंढ ढांड के आपने डिलीट कर देना है इनको, ठीक है। ये था हमारा सेकंड स्टेप। अब थर्ड स्टेप कौन सा है? थर्ड स्टेप कौन सा है? जब आप डिवाइस यूज़ करते हैं ना, जब आप अपने रिसेंट एप्लीकेशन खोलते हैं तो आपने अपने रिसेंट एप्लीकेशन को क्लोज़ करते रहना है। जब भी आप फ़ोन यूज़ करते हैं लास्ट में क्या करना है, आपने अपने रिसेंट एप्लीकेशंस को यहाँ पे क्लोज़ कर देना है, ठीक है। ये तो सभी लोग जानते हैं। अब हम फोर्थ स्टेप के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। दोस्तों फोर्थ स्टेप जो है हमारा वो कौन सा है, वो एक्चुअली सभी बंदे उस चीज़ का यूज़ करते हैं, लेकिन आपको याद नहीं रहता है या फिर आपके दिमाग में नहीं आता है, ठीक है। तो आपने गूगल प्ले स्टोर पे जाना है। तो आप सोच रहे होंगे हमें गूगल प्ले स्टोर में क्यों लेके जा रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे सेटिंग आपको यहीं पे ही मिलेगी। तो आप यहाँ पे डीपी पे ओपन करेंगे अपना, ठीक है। फिर आप जाएंगे नीचे सेटिंग वाले ऑप्शन में। यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको नेटवर्क प्रेफरेंस का ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेटवर्क प्रेफरेंस पे जाना है आपने, फिर यहाँ पे ऑटो अपडेट ऐप्स, इसको आपने do not auto update apps पे क्लिक कर देना है। ये आपने सबसे पहला ये स्टेप। फिर auto play videos, don't auto play videos, इसको भी आपने यहाँ पे बंद कर देना है। ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, ये आपने वो आपकी मर्ज़ी है, ये आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, इसका कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन आपने ऑटो अपडेट वाले सिस्टम जो आपने डू नॉट ऑटो अपडेट पे कर देना है भाई साहब। क्या होता है कि अगर आप इसे वाईफाई पे रखेंगे या फिर आप इसे मोबाइल डाटा पर, मोबाइल नेटवर्क पे रखेंगे, इससे क्या होगा, जैसे ही आपकी एप्लीकेशन जो है अपडेट मांगेगी आपके डिवाइस की, तो क्या होता है कि ऑटोमेटिकली अपडेट होती रहेगी, होती रहेगी और आपका डिवाइस जो है एकदम से हैंग होता रहेगा और बैटरी भी खर्च होगी और हीटिंग प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये स्टेप आपने ज़रूर फॉलो करना है। ये था हमारा फोर्थ स्टेप। फिफ्थ स्टेप के बारे में यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों। फिफ्थ स्टेप ये है कि जब आपकी होम स्क्रीन होती है, जैसे होम स्क्रीन है या फिर यहाँ पे बहुत सारी एप्लीकेशन आपने ऐड करके रखी है फालतू की, यहाँ पे मैंने थोड़ी बहुत रखी हुई है, या फिर आपके बहुत सारे होम पेज यहाँ पे बने हुए हैं फालतू की, मेरे से ये बना हुआ है, ये बना हुआ है, तो आपने क्या करना है, जो आपके होम स्क्रीन के जो आपकी यूज़फुल नहीं है उसको आपने यहाँ से डिलीट कर देना है, क्योंकि होम स्क्रीन जो है डायरेक्ट आपकी रैम पे असर डालती है, ठीक है। यहाँ पे प्लस का आइकन आता है ना, आप ऐड करते हैं ना, लेकिन आपने उन होम स्क्रीन को जो अननेसेसरी होम स्क्रीन यहाँ पे ऐड हुई हैं उनको यहाँ से आपने उड़ा देना है, मतलब कि डिलीट कर देना है, समझे। ये था हमारा फिफ्थ स्टेप। अब सिक्स स्टेप क्या है, जैसे कि आप सोचते हैं कि आपके डिवाइस में जो आप एनिमेशंस यूज़ करते हैं ना, तो आपको बहुत कूल लगता है कि हाँ हम एनिमेशंस यूज़ कर रहे हैं यार, मज़ा आ रहा है ऐसा, ठीक है, एनिमेशंस आप यूज़ कर रहे हैं। लेकिन एनिमेशंस ज़्यादा यूज़फुल नहीं होते हैं, वो आपकी बैट डिवाइस को जो स्लो कर देते हैं। तो आपने एनिमेशंस को कैसे हटाना है, तो ये आपका खुद का डिसीजन, अगर आप रखना चाहते हैं तो रख भी सकते हैं, लेकिन एनिमेशन हटाना ज़रूरी है, उससे आपका डिवाइस हंड्रेड एंड वन परसेंट fast होगा। चलिए हम एनिमेशन को यहाँ पे हटाते हैं। डेवलपर ऑप्शन मैंने आपको बताया कैसे ओपन करना है, नहीं पता तो आप मेरी पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन पे जाएंगे, फिर नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है यहाँ पे, फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, वो कौन सा, अगर विंडो एनिमेशन स्केल्स, इसको पॉइंट फाइव एक्स पे कर लेना। अगर बंद करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, लेकिन मैं पॉइंट फाइव एक्स पे ही रखूँगा। ट्रांजिशन जो है एनिमेशन स्केल को पॉइंट फाइव एक्स पे रखूँगा, एनिमेशन ड्यूरेंस स्केल को मैं पॉइंट फाइव एक्स पे रख दूंगा, ठीक है। उसके बाद मेरा डिवाइस देख सकते हो पहले से क्विकली वर्क कर रहा है, क्विकली कहते हैं ना, क्विकली, बिल्कुल ही फास्ट, मतलब कि मज़ा आ रहा है यार कसम से, देखो आहा मज़ा आ रहा है, बिल्कुल चैन मिल गया, तो मज़ा आ गया मेरे को, मतलब कि अब मेरा डिवाइस पहले से कूल दिखाई दे रहा है। हाँ, ये सब स्टेप करने के बाद लास्ट स्टेप बताने वाला हूँ, वो बहुत ही अमेजिंग है, संजीवनी बूटी की तरह है। मतलब कि अगर आपका डिवाइस इन सब चीज़ों को करने के बाद भी फास्ट नहीं हुआ है तो क्या करना है, आपने अपना डिवाइस को सेटिंग में जाना है। यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद आप जनरल मैनेजमेंट और नीचे को रीसेट का ऑप्शन मिलता है, फिर auto factory, factory data reset पे जाना है यहाँ पे और अपने डिवाइस को हार्ड रीसेट कर देना है। लेकिन, लेकिन पहले अपना डाटा आपने सेव कर लेना है, जो इंपॉर्टेंट डाटा आपके डिवाइस में पड़ा हुआ है, ठीक है, वो आपने सेव करना है तभी रीसेट करना है, ठीक है। तो ये कुछ स्टेप्स जो आपके डिवाइस को फास्ट करने के। तो मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।